मेरे नम ग्रेस है और अगर आप मेरे चैनल में नए है तो मेरे चैनल को subscribe करना और मेरे वीडियो को like करना ना भोले आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि मैं अपने बेडरूम में अपने बेबी इवानक ले उसका corner कैसे बनाने वाली हूँ आप लोग भी मेरे विडियो से कुछ आइडियास ले सकते हैं और अपने होने वाले बेबी के लिए एक छोटा कॉर्णर अपने बेडरूम में बना सकते हैं यह मेरा बेडरूम है यह मेरे साइट का कॉर्णर है और इस कॉर्णर में मैं इवाना के लिए स्पेस बनाने वाली हूँ मेरे कम लिए बनाने वाली हूँ झाल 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 चाहिए थे और मुझे लगता है ये काफी सुन्दर दिखेगा लगने के बाद तो मैंने एक सेट जो है वो तयार कर दी और इसका सेकेंड सेट जो है वो मुझे तयार करना है नेक्स्ट मैं ये येलो कलर का बटरफ्लाई ली और ये बटरफ्लाई को मैं बेबी के क्रेडल में डालने वाली हूँ ये सबसे मैच करते हुए मैंने ये लेमं कलर का बढ़ का करड़ ली वैसे तो आरटी मेरे बेडरुम में ब्रॉंज कलर का कर ड़ लगा हूँ आँ काफी शाइनी माटेरियल है और ब्हुत तिक माटेरियल है तो मैं इसके जस्ट कॉंट्रास्ट में कुछ लेना चाहते थी तो मुझे लगा कि ये लेमेन कलर का कर्टिन काफी सुन्दर दिखेगा तो मैंने ये कर्टिन को यहाँ पर दो डालूंगे और इसके सेंटर में भी दो डालने वाली हूँ आप देख सकते हैं ये लेमेन कलर का जो कर्टिन है थोड़ा सा ट्रांस्परेंट माटेरियल है और मुझे ऐसा ही चाहिए था जिससे सनलाइट थोड़ा घर के अंदर आ सके मुझे लगता है ये काफी सुन्दर लगेगा लगने के बाद ये लेमेन कलर का कापिट है ये कापिट मैं कम्प्लीट इस एरिया में डालने वाली हूँ और ये इतना पाट को कवर करेगा मुझे लगता है ये लेमेन, येल्लू और जो मस्टर कलर का कॉम्बिनेशन है काफी खुबसरत दिखने वाला है तो चली इसकी शुरुआत करते हैं और इसे लगाना स्टार्ट करते हैं आपको अाहना स्टार्ट मुझेगन सपर्ट करते हैं क्या है झाल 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 प्रिट होने के वाद कितना प्यारा लग रहा है इसमें complete golden leaves और golden butterfly है और बिलकुल मेरे interior से match यह यलो बटरफ्लाई को मैं ने बेबी के cradle के लिए इस बेट पे मैं जगे तेगे पे यह यलो बटरफ्लाई को स्टिक कर दी जो है यह गिफ्ट है मेरे brother-in-law sister-in-law के तरफ से कर दो है तो यह ready हो चुका है और इसे मैं इसने बेबी के corner में रख दी अभी मैं आपको बताती हूँ यह है क्या यह बेबी का changing station है और बेबी का sleeping station है आप यह corner में देख सकते हैं यहाँ पर बेबी का nappy उसका bottle जो भी है useful चीज रखने के लिए और यह जो changing station है उसको नहां के लेके जाने के बाद यहां पर उसके कप्ले चेंज करने कले फिर यह जो है यह sleeping station है इसमें अलग-अलग mood है vibrations के और बैटरी डाल के देखना पड़ेगा और क्या-क्या है इसमें इसमें बेबी को सुलाने के लिए है यह जो नीचे का पाथ है यह पूरा organizer है इसके अंदर आप डेट रूम कम्प्लीट कैसा दिखर रहा है आप देख सकते हैं यह येलो लेमिन और मस्टरट का जो कॉम्बिनेशन है मेरे रूम में कितना प्यारा देख रहा है और मेरे इवाना का corner कितना क्यूट दिख रहा है इसके जो लैम से वो भी बिलकुल perfect लग रहे है और उसका नेम जो बीच में लिखा हुआ है वो भी बहुत प्यारा लग रहा है मुझे लगता है मुझे जैसा चाहिए था उसका corner perfectly वैसा बना हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल